गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? तो आइए आज हम एक निबंध करते हैं। किस टॉपिक पर? व्यायाम, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं exercise या फिर योगा। ठीक है, हर कोई कह कहना कि अपने हमें अपने शरीर का व्यायाम करना चाहिए, exercise करनी चाहिए, योगा करना चाहिए हमें। क्यों बोलते हैं लोग? क्योंकि अगर हम exercise करेंगे तो क्या होगा, हमारी बॉडी कैसी हो जाएगी, स्वास्थ्य मतलब कि हेल्दी हो जाएगी और फिट हो जाएगी। ठीक है, और जितनी भी बीमारी है हम उससे आसानी से बच पाएंगे। अगर हम व्यायाम नहीं करेंगे तो हमें जल्दी ही कोई भी कोई, कोई ना कोई बीमारी हमें लग जाएगी। तो इसलिए कहते हैं कि हमें अपने शरीर का व्यायाम करना चाहिए। ठीक है, तो आइए रीड करके इसके बारे में। महत्व, महत्व मतलब कि इम्पोर्टेंस, कि ये क्यों ज़रूरी है। शरीर धर्म सबसे पहला धर्म है। शरीर धर्म का अर्थ है शरीर का स्वास्थ्य रखना। तो सबसे ऊपर धर्म क्या है हमारा? वो है शरीर धर्म, जिसका क्या मीनिंग है? शरीर को स्वास्थ्य रखना। मतलब जो हमारा शरीर है उसको फिट रखना, हेल्दी रखना, ये हमारा सबसे बड़ा धर्म है। शरीर के स्वास्थ्य रहने पर ही दूसरे, दूसरे सब काम कर सकते हैं। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम, हवा और पानी की आवश्यकता है। तो क्या बोला गया इसमें? अगर हमें अपने शरीर को स्वस्थ रखना है, स्वस्थ रखने से क्या होगा, हम जो भी बाकी काम होंगे वो आसानी से कर पाएंगे। अगर हम हेल्दी नहीं होंगे, इतने ज़्यादा वीक होंगे कि हम मतलब खड़े खड़े हम गिर जाए चक्कर खा के, है ना। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा शरीर कैसा है, वीक है हमारा शरीर। तो जिसके वजह से क्या होगा, अगर हम वीक होंगे तो हम कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। कोई उठाने वाला काम हो गया या चलने वाला काम हो गया, है ना। तो स्वास्थ्य, अगर हमारा शरीर स्वस्थ होगा तो बाकी जो हमारे काम है उसको हम आसानी से कर पाएंगे। और अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमें क्या क्या करना है, व्यायाम करना है, ठीक है। और, और क्या चीज़ हमारे लिए ज़रूरी है, हवा, पानी, ये सब चीज़ें हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है। अगर हम हवा है, अगर गंदी हवा लेंगे हम तो हम क्या होंगे, बीमार हो जाएंगे, हमें, हमें सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे पॉल्यूशन हो गया, पॉल्यूशन क्या है, सब एक धुआं ही है। अगर वही, वही वाली हवा, धुएं वाली हवा हम अन-, अपने अंदर ले लेंगे तो हम क्या हो जाएंगे, हमारे लंग्स ख़राब हो जाएंगे, हमें सांस लेने में प्रॉब्लम हो जाएगी, है ना। और पानी, अगर पानी गंदा होगा तो हम बीमार पड़ जाएंगे।
है ना? तो ये सब चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इन सबसे क्या होगा, हमारा शरीर कैसा होगा, स्वास्थ्य होगा। ठीक है, आप सामने पिक्चर में देख सकते हो। ठीक है, ये क्या कर रहा है, एक जो सबसे पीछे है, ये जो बॉय है क्या कर रहा है, ये exercise कर रहा है। ये ये लोग भी क्या कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं, व्यायाम कर रहे हैं सब। आप देखो वो जो पीछे बॉय है, जो पीछे लड़का है, वो अपने हाथों को हिला रहा है। आप सबने भी किया है इसको, है ना? आप सब भी exercise करते हो ना घर पे। और ये सब, ये दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं, खेल रहे हैं। और खेलने से भी क्या होता है, हमारा व्यायाम होता है। ठीक है, प्रकार, प्रकार मतलब उसके टाइप्स, कितने प्रकार के होते हैं। व्यायाम कई प्रकार के होते हैं। बच्चों और युवकों के लिए अनेक प्रकार के खेल कूद, तैराकी और दौड़ लगाने जैसे कई अच्छे व्यायाम हैं। अधिक आयु के लोगों के लिए सुबह शाम की सैर बहुत उपयोगी है। तो क्या बोला गया इसमें, वैसे तो व्यायाम जो है बहुत सारे प्रकार के हैं, लेकिन जो बच्चे और जो युवक है, जो यंग जनरेशन है, उनके लिए क्या है, वो खेल कूद कर सकते हैं, दौड़ लगा सकते हैं, ठीक है, इन सबसे उनका व्यायाम हो जाता है, या भी जॉगिंग कर सकते हैं, ठीक है। और जो अधिक आयु मतलब जिनकी एज ज़्यादा होती है, तो उनको सुबह और शाम क्या करना चाहिए, सैर करनी चाहिए, ठीक है, उनके शरीर के लिए वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। लड़कियों और स्त्रियों के लिए रस्सा कूदना, तैरना, झूला झूलना आदि व्यायाम लाभप्रद है। वह और भी हल्के व्यायाम कर सकती है। गाँव में तो चक्की पीसने, कुएँ से पानी खींचने और दही बिलोने से ही स्त्रियों का बहुत व्यायाम हो जाता है। अब जो लड़की और स्त्री है, जो लेडीज़ है, ये सब क्या करती है, ये रस्सा कूदती है, ठीक है, तैरना और झूला झूलना, ये सब भी क्या है, इन सबसे भी हमारी exercise हो जाती है, है ना। और अगर और वह हल्के व्यायाम जैसे कि जैसे गाँव के जो आप सबके गाँव होंगे, है ना, तो आप क्या, आपने देखा होगा कि जो गाँव में जो लेडीज़ होती है वो चक्की पीसती है, कुएँ से पानी निकालती है, दही भिगोती है अपने हाथों से ही, तो उनसे उनकी exercise हो जाती है, उन, उनका व्यायाम हो जाता है उसी से ही। तो उनको अलग से कोई टाइम ही निकालना पड़ता कि व्यायाम करना है, तो घर के कामों में ही उनका पूरे शरीर का व्यायाम हो जाता है उनका।
लाभ लाभ मतलब क्यों ज़रूरी है हमारे लिए? व्यायाम से शक्तिशाली और मज़बूत बनता है, आलस्य दूर हो जाता है, काम में मन लगता है, पाचन शक्ति ठीक रहती है और रक्त का संचार ठीक प्रकार से होता है। अब व्यायाम करने से क्या होगा? हमारा शरीर कैसा होगा? शक्तिशाली, स्ट्रांग हो जाएगा और मज़बूत हो जाएगा। और जो आलस्य है, जो हमारा लेज़ी है, जो हम जैसे हमें कोई काम करने में कभी कोई आलस्य आ जाता है, वो सब चीज़ें दूर हो जाएगी। और ऊपर से क्या होगा व्यायाम करने से? हमारा जो कॉन्सेंट्रेशन होगा, जो हमारा काम में जो ध्यान होता है, वो और ज़्यादा बढ़ेगा। पाचन पाचन शक्ति ठीक रहती है। जो हमारा डाइजेशन सिस्टम है है ना, जब हम खाना खाते हैं उसको पचाना भी ज़रूरी है। तो व्यायाम करने से क्या होगा? जो पचाने की जो क्षमता है, शक्ति है, वो ठीक रहेगी और रक्त संचार ठीक प्रकार से होता रहेगा। जो हमारे शरीर में आप सबको पता ही है कि हमारे शरीर में इतने इतनी सारी नसें हैं जो एक जगह से दूसरी जगह का खून पहुंचाने का काम करती हैं। तो इनका भी सर्कुलेशन, जो इनका पहुंचाने का जो संचार है, ये पूरा अच्छे से हो पाएगा। इसलिए कोई रोग नहीं लगता है। व्यायाम करने वाले व्यक्ति काम में भी थकावट अनुभव नहीं करता। अब क्या है, जो इंसान व्यायाम करता है उसको कभी भी कोई भी अपने शरीर में थकान नहीं होगी और उसको कोई भी रोग मतलब कि कोई भी बीमारी नहीं लगेगी उसको। वो हमेशा फिट रहेगा, हेल्दी रहेगा, स्ट्रांग रहेगा। ठीक है, समझ में आ गया? तो आगे बढ़ते हैं अब। सावधानी, सावधानी मतलब जब हमें exercise करनी चाहिए हमें क्या क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए। व्यायाम नियम पूर्वक प्रतिदिन करना चाहिए। तो जो हमें व्यायाम है, जो exercise है, योगा है, ये हमें पूरे अच्छे के अच्छे से हमें रोज़ करना चाहिए। मतलब कि जो व्यायाम है जो हम कर रहे हैं, हमें ये नहीं कि आज हमारा मन कर गया तो आज हम कर रहे हैं, हमें उसको रेगुलर करना है, रोज़ करना है हमें। ठीक है। स्थान ऐसा चुनना चाहिए जहाँ स्वच्छ और ताज़ी हवा मिल सके। और जहाँ भी तुम exercise करोगे वहाँ ऐसी जगह पे exercise करनी चाहिए जहाँ पे जो आसपास का इन्वायरमेंट होगा, आसपास का जो हवा होगी, ये सब कैसी होनी चाहिए? स्वच्छ होनी चाहिए, मतलब साफ़ होनी चाहिए, जहरीली नहीं होनी चाहिए। ठीक है। कई कई बार धुआँ ज़्यादा आएगा, आप वहाँ पे बैठ के exercise कर रहे हो तो वो धुआँ क्या होगा, हमारे अंदर ही चला जाएगा, कोई फ़ायदा नहीं होगा exercise का, बल्कि नुकसान हो जाएगा उसका। तो हमें स्थान, जो हमें जगह भी ऐसी जगह ऐसी जगह चुननी चाहिए जहाँ पे हमें ताज़ी हवा मिल सके।
भरे पेट व्यायाम नहीं करना चाहिए। अगर हमारा पेट भरा हुआ हो तो हमें कभी भी व्यायाम नहीं करना चाहिए। व्यायाम के तुरंत बाद स्नान भी नहीं करना चाहिए। अब क्या, जब हम exercise करके व्यायाम करके उसके बाद हमें कभी भी exercise सॉरी जब हम व्यायाम करते हैं उसके बाद हमें कभी भी स्नान मतलब कि हमें नहाना नहीं चाहिए। क्यों नहीं नहाना चाहिए? जैसे हमने exercise करी, हमारी बॉडी का जो हमारी बॉडी में जितना भी वो था, जैसे स्वेट होता है ना, पसीना होता है, उससे हमारा बाहर आ गया सब कुछ, है ना? जो जो हमारी एनर्जी की हो सब हमें तो हमारा पसीना बाहर निकलता है तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है है ना? अगर उसे क्या तुम सब नहा लोगे और जब तुम exercise करते हो तो हमारा बॉडी, हमारा जो शरीर होता है वो बिल्कुल गर्म सा हो जाता है, ठीक है? अगर उस गर्म शरीर में तुम ठंडा पानी डालोगे तो हम बीमार पड़ जाते हैं, हमें जुकाम लग सकता है, हमें खांसी हो सकती है, ये सब चीज़ें हमें हो सकती है। इसलिए कभी व्यायाम करने के बाद हमें स्नान नहीं लेना चाहिए। व्यायाम उतना ही करना चाहिए जितना शरीर सहन कर सके। अब जो ये लाइन ध्यान से सुनिएगा, हमें exercise उतनी ही करनी चाहिए जितना हमारे शरीर सहन कर सके। यानी कि आज हमारा मन कर गया exercise करने का, ठीक है, आपने पूरे महीने की exercise एक ही दिन में कर दी, तो क्या होगा, आपके पूरे शरीर में पेन होने लग जाएगा, बीमार पड़ जाओगे, है ना? और तुम्हारे शरीर में वो हर जगह पेन होने लग जाएगा, ना तुमसे कोई काम हो पाएगा। तो हमें exercise उतनी ही करनी चाहिए जितनी हमारे शरीर कहती है करने के लिए, ना ज़्यादा ना कम। बहुत बहुत थका देने वाला व्यायाम भी ठीक नहीं होता। अगर हम ज़्यादा व्यायाम करते हैं उसकी वजह से क्या होगा कि हमारे हमारा जो शरीर है वो थक जाता है और हम कोई भी काम नहीं कर सकते। तो हमें व्यायाम उतना ही करना चाहिए जो हमारा शरीर बोलता है कि इतना ही करो, ना कम ना ज़्यादा। ठीक है, समझ में आ गया? एक बार इसको नीचे जो क्वेश्चंस किए थे उसको डिस्कस करते हैं और आपको कॉपी में ये पूरा निबंध लिखना है। ठीक है, क्वेश्चन आंसर नहीं करने आपको, ये बस हम डिस्कस करेंगे आपस में, और जो ये निबंध अभी मैं मार्क कर दूंगी आपको उतना ही आपको कॉपी में करना है। ठीक है, अब बताइए आदमी का सबसे पहला धर्म क्या है? आदमी का सबसे पहला धर्म क्या है? शरीर धर्म, मतलब कि शरीर को स्वास्थ्य बनाना। व्यायाम क्यों आवश्यक है? हमें व्यायाम क्यों करना चाहिए? व्यायाम करने से क्या होगा? हमारा शरीर कैसा होगा? स्वस्थ होगा, है ना, और कोई भी हमें रोग नहीं लग सकता। व्यायाम कितने प्रकार के होते हैं? व्यायाम कई प्रकार के होते हैं। जो लड़कियां होती है रस्सा कूद कर, या फिर जो गांव की औरतें होती है क्या करती है वो बताओ?
वो आटा वो पीसने का काम करके, कुएँ में, कुएँ से पानी निकालने का काम करके उनका वहीं पर ही व्यायाम हो जाता है। जो ज़्यादा एज वाले लोग होते हैं, उनको सैर करना चाहिए। जो यंग बच्चे होते हैं, उनको खेल कूद करना चाहिए। अगला क्वेश्चन क्या है? अलग अलग लोगों के लिए आप कौन कौन से व्यायाम सुझाएँगे? अब अलग अलग लोग हैं, जैसे बच्चे हैं, बच्चों के लिए क्या करना चाहिए बच्चों को? खेल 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 कूद में ही उनका व्यायाम हो जाता है, या फिर exercise करनी चाहिए उनको, या व्यायाम करना चाहिए घर पे। और जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं, उनको सैर पे जाना चाहिए सुबह और शाम। जो महिलाएँ होती है, उनको रस्सा कूदना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए, है ना? व्यायाम करते समय क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए? अब जब हम व्यायाम कर रहे हैं, हमें क्या क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए करते टाइम? हमें भरे पेट पर exercise व्यायाम नहीं करना चाहिए, ज़्यादा व्यायाम व्यायाम नहीं करना चाहिए, जितना हमारे शरीर से सहन हो पाए हो पाए उतना ही करना चाहिए। अगला, व्यायाम से क्या लाभ होते हैं? व्यायाम करने से क्या, व्यायाम करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि इससे हमारा शरीर स्वस्थ रहता है, हमें कोई रोग नहीं लग पक, लग नहीं सकता, हम बीमार नहीं हो सकते, है ना? तो ये सब इसके लाभ है। तो मैं इसको मार्क कर देती हूँ, आप इसको कॉपी में कर लेना, आपको क्वेश्चन आंसर नहीं करने। तो सबसे पहले आपको हेडिंग लिखनी है ऊपर का, व्यायाम लिखना है, फिर यहाँ से लेकर आपको ये पूरा लिखना है आपको, ठीक है, ये पूरा लिखना है आपको। उसके बाद प्रकार इसके, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। और लाभ, लाभ में क्या करना है आपको, लाभ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। यहाँ पे प्रकार से लेकर लाभ है यहाँ तक, और लाभ का क्या है, लाभ से लेकर लगता है यहाँ तक आपको लिखना है। फिर नेक्स्ट पेज है, ये आपको पूरा लिखना है, ठीक है। क्वेश्चन आंसर नहीं करने, आपको बस निबंध लिखना है और आप चाहो तो इसका चित्र भी आप कॉपी में बना सकते हो, ठीक है। कोई बच्चा व्यायाम करते हुए या फिर पिक्चर भी इसमें पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। कल मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, अपना ध्यान रखिएगा। तो थैंक यू।